Ram Ram, नमस्ते। देखो, एक इंसिडेंट तुम लोगों ने सुना होगा, इस समय बहुत चर्चा में है। दिल्ली का एक इंदरलोक एरिया है जहाँ पे एक दिल्ली पुलिस के सब इंस्पेक्टर ने, ठीक है, आ, दिल्ली का एक एरिया है इंदरपुरम, इंदरपुरम, वहाँ पे एक जो एसआई मनोज कुमार, इन्होंने क्या किया कि जो रोड में इंक्रोचमेंट टाइप का था, जो कि नमाज पढ़ रहे थे नमाजी, उनको लात मार के वहाँ से हटाया, क्योंकि वो जो रोड थी उसको मतलब एक वो कर तो रहे थे साइड में ही नमाज, बट वो कहीं ना कहीं ट्रैफिक में दिक्कत आ रही थी, इसलिए उन्होंने उनको हटाने के लिए लात मारी। अच्छा, अब मेरा ओपिनियन अगर इसमें होगा तो देखो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं कानून में जिसमें धाराएं लगा के आप उनके ऊपर केस कर सकते हो, बट जब वो कुछ भी कर रहे हैं अपना, तो उस समय लात मारना कहीं से भी सही नहीं था। ये मेरा ओपिनियन कहता है, ये मेरी राय है, बाकी आप लोगों का क्या है वो हमें नहीं पता, बट मेरे हिसाब से ये गलत था, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी धाराएं होती हैं ऐसी कानून में जो कि लगाई जा सकती थी, बहुत सारे ऐसे रूल होते हैं जो वहाँ पे लगाए जा सकते थे कि आप खुले में नमाज़ पढ़ रहे हो उससे दिक्कत नहीं है, बट आप रोड को, एक रोड का एरिया चाहे वो कॉर्नर हो चाहे कहीं पे भी हो, आप अगर कुछ भी जो ट्रैफिक्स हैं उनको डिस्टर्ब कर रहे हो तो आप एक रूल्स एंड रेगुलेशन के अंतर्गत आते हो जिसके ऊपर आपके ऊपर केस लगेगा, ठीक है, या फिर धारा लगेगी, बट लात मारना बिल्कुल तरीके से सही नहीं है, जिसके बाद उनको सस्पेंशन मिल चुका है। अच्छा, ये जो नमाज़ पढ़ने की बात है, रोड पे नमाज़ पढ़ने की बात है, ये एक बड़ा मुद्दा है, इसको चीज़ों को थोड़ा समझना पड़ेगा। क्या है भारत में, देखो दुनिया में अगर हम बात करेंगे तो लगभग लगभग 36 लाख मस्जिदें हैं, ठीक है, उसमें से 7 लाख मस्जिदें सिर्फ भारत में हैं, 7 लाख मस्जिदें, ठीक है, 36 लाख में 7 लाख मस्जिदें भारत में हैं, तो इसका मतलब पर्याप्त मस्जिदें हैं। बट कुछ जगह ऐसा होता है कि मस्जिद छोटी पड़ जाती हैं, या फिर जैसे जुम्मे की नमाज होती है, या फिर कुछ ऐसा त्यौहार होता है उनका जिसमें क्या होता है कि जगह कम पड़ जाती है क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं नमाज पढ़ने, तो ऐसे में दिक्कत होती है जगह की, तो वो लोग खुले में चले आते हैं। अच्छा, अब जो इस्लाम धर्म कहता है उसके हिसाब से कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पे नमाज पढ़ना प्रोहिबिटेड है या फिर मना है धर्म के अनुसार। सबसे पहला कौन सा होता है? स्लॉटर हाउस, जहाँ पे भी गंदगी होती है, जानवर वानवर काटे जाते हैं, वहाँ पे नमाज नहीं पढ़ सकते हो। मतलब उनका कहने का मतलब ये है कि जहाँ पे आप शांत रह के इबादत कर सको वो जगह आप नमाज पढ़ो, ज़्यादा बेहतर, तभी अल्लाह सुनता है, ऐसा इस्लाम धर्म में है जितना भी हमें नॉलेज है, ठीक है। स्लॉटर हाउस में आप नमाज नहीं पढ़ सकते हो। दूसरा क्या है यहाँ पे, दूसरा ये है जहाँ पे आप डेड बॉडीज़ हैं वहाँ पे नमाज नहीं पढ़ सकते हो, ठीक है, या फिर आपके आसपास कोई वॉशरूम है या टॉयलेट्स हैं उसके आसपास नमाज नहीं पढ़ सकते हो क्योंकि वहाँ पे गंदगी होती है, तो वहाँ पे नमाज नहीं पढ़ सकते हो। जो मिडल ऑफ द रोड है जहाँ पे आप इंक्रोचमेंट कर रहे हो, मतलब कि कुछ जगह घेर के नमाज पढ़ रहे हो जिससे पब्लिक ट्रांसपोर्ट डिस्टर्ब हो रहा है, ये साफ साफ है उसमें, जिसमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट डिस्टर्ब हो रहा है वहाँ पे नमाज नहीं पढ़ सकते क्योंकि कहा जाता है कि अपनी इबादत में दूसरे को नुकसान ना हो, ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। पांचवी चीज़ जो होती है क्या कि आप अगर मान लो क्या होता है कि टाइमिंग होती है, ठीक है, अब उस टाइमिंग पे आप कहीं पे भी हो सकते हो, हो सकता है कहीं बाहर हो, कहीं कुछ हो, तो आप ये जो रेलवे देखते हो, ठीक है, बीच में पढ़ने लगते हैं, प्लेन में, इस जगह पे आप नमाज़ नहीं पढ़ सकते हो। जबकि आपको अगर कोई एक जगह मिल जाती है ऐसी साफ़ सुथरी और जहाँ पे एकांत होता है, वहाँ पे आप नमाज़ पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, नमाज़ पढ़ने की प्रॉब्लम ये सिर्फ इंडिया में ही है इस तरीके की, भारत में ही आप देखोगे कि रोड पे नमाज़ पढ़ रहे हैं, या फिर आप देखोगे कई जगह आप देखोगे कि बीच रोड में, और ये हम कोई अपनी बातें नहीं बता रहे हैं, ये हम प्रॉपर जो न्यूज़ में आता है, आप आर्टिकल देख सकते हो, मुंबई, अमरोहा, बरेली, मुरादाबाद, रामपुर, उसके बाद अगर हम बात करें मुंबई का वो जो कौन सा एरिया है, गोरेगांव, यार नाम नहीं याद आ रहा मैं उस जगह का, ठीक है, आप सारी फुटेज देख सकते हो, गुजरात, सूरत, हर जगह पे आप देखोगे कि बीच का रोड ब्लॉक करके, लखनऊ में अभी गुरुग्राम में एक बवाल फिर हुआ था, तो रोड के बीचों बीच नमाज पढ़, वो चीज़ें गलत है। जयपुर, बहुत सी ऐसी जगह हैं, तो रोड पे नमाज पढ़ना। दूसरी चीज़, अगर प्लेन में आप हो और प्लेन में सारे यात्री सफ़र कर रहे हैं तो बीच में नमाज़ पढ़ना, क्योंकि उससे भी वहाँ पे डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है। रेलवे ट्रेन्स जो चलती हैं उसमें नमाज़ पढ़ना, बीच रोड में कुछ भी ऐसा रोक के नमाज़ पढ़ना, तो ये सारी चीज़ें हैं गलत। देखो ये सब चीज़ें गलत हैं क्योंकि यहाँ पे पब्लिक डिस्टर्ब हो रही है, और उस इबादत के लिए यही कहा जाता है कि जहाँ पे अगर सामने वाला तुमसे डिस्टर्ब हो रहा है तुम्हारी इबादत करने से, तो वो चीज़ें सही नहीं जाती हैं। इसलिए एकांत की जगह देखो, देखो आप स्टेशन पे जाओगे वहाँ पे अभी तो कई जगह है लेकिन कई जगह नहीं भी है, लेकिन आपको एक जगह मिल जाएगी जहाँ पे आप कर सकते हो नमाज़, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि टाइमिंग आपकी है। रे-, आप जब पोर्ट पे एयरपोर्ट जाते हो तो वहाँ पे बहुत सारे एयरपोर्ट ऐसे हैं जहाँ पे आप नमाज़ पढ़ सकते हो। एक, अ, आपका ग-, एक अलग से रूम बना होता है, वहाँ पे आपको मैट मिल जाएगी, वहाँ पे आप आराम से अपना कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद बहुत से होटल हैं, ढाबे हैं जिन्होंने ये फैसिलिटीज़, अ, लगा दी है जहाँ पे आप अपनी पूजा पाठ या फिर नमाज़ कर सकते हो। तो प्रॉपर जगह आपको दी गई है नमाज़ के लिए। बट ये जो रोड का इंक्रोचमेंट होता है ये थोड़ा सा पब्लिक ट्रांसपोर्ट डिस्टर्ब करता है। हम ये नहीं कह रहे हैं जो दिल्ली पुलिस के सब इंस्पेक्टर ने किया वो सही है, बट ये जो चीज़ें हो रही हैं ये कहीं ना कहीं कंसर्न की वजह है कि बाकी देशों में ऐसा कहीं पे भी नहीं है, कहीं पे भी ऐसा नहीं है, ठीक है। और ऐसा नहीं कि बाकी देशों में मुस्लिम नहीं है, बहुत मुस्लिम है, ठीक है। बट एक चीज़ ये समझनी पड़ेगी, या तो आप कर लो, मस्जिद है मस्जिदों में करो आराम से, बहुत जगह होती है, या फिर आप अपने घर में करो अगर कहीं पे जगह नहीं है। बट अगर लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये एक चिंता की बात है और इसके ऊपर सोचने की ज़रूरत है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।